हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सुकन मलेशिया टी ट्वेंटी की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर जोहोर वर्सेस पुलाव पिनंग के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ से के सी ए टी ट्वेंटी के वीडियोज मिल जाएंगे, ऐसे जिम्बाब्वे टी टेन के वीडियोज मिल जाएंगे, आ, सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करें इस मैच की, तो ये मैच सुबह में सात बजे Y K M I S D cricket oval Bangi Malaysia में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट ऐसे बैटिंग फ्रेंडली पिच है, बहुत ही अच्छे रन बनते हैं, लेकिन आज हमने देखा कि अ, कई टीम्स यहाँ पर कॉलेज वगैरह भी करवाई है, तो ऐसा भी कुछ हो सकता है, Cricket है, क्योंकि यहाँ पर अभी तक जितनी भी मैचेस हुए हैं ना, वो यहाँ पर एक टीम बहुत ही मजबूत होती है और एक टीम वीक होती है, तो उसी उसी मैचेस के कारण आपको स्कोर थोड़े से कम देखने को मिल सकते हैं। बाकी प्लेयर्स अच्छे रहे तो ऐसे एक बड़ा स्कोर देखने को मिल सकता है। इवन यहाँ से 200 प्लस भी जा सकता है, क्योंकि आ, कल के दिन की पहली मैच की बात करो तो ऐसे दो सौ इक्यावन यानी कि टू फिफ्टी वन रन किए थे, जहाँ पर नाइन्टी नाइन रन के यहाँ पर पारी खेली थी वीरेंदीप सिंह ने। तो ऐसे कोई प्लेयर अगर खेल जाते तो यहाँ से 200 प्लस का भी आंकड़ा पार हो सकता है। चेचिंग रिकॉर्ड में यहाँ से इससे पहले जो टूर्नामेंट खेली गई उसके आंकड़े मैंने ऐड किए, तो जहाँ पर चौबीस मैचेस हुई थी, दस पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती थी, बारह यहाँ से चेजिंग करने वाली टीम ने जीती। आंकड़े इक्वली इतना कुछ खास नहीं है, लेकिन वैसे ज़्यादातर यहाँ से पहले बैटिंग करना टीम पसंद करती है। बात करें ऐसे टीम जो जे ओ एच की, तो अम्मार उजैर बिन फिक्री और ऐसे नोरा नोरारिफ बिन जमात, ये दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। ऐसे विकेट कीपर बल्लेबाज ऐसे अम्मार उजैर बिन फिक्री। और इस टीम की बात करें तो इस टीम से एक अनुभवी प्लेयर है, तो इनको डेफिनेटली हम लोग ट्राई करोगे ऐसे विकेट कीपिंग सेक्शन से। अ, बाकी नोरारिर बिन जमत की बात करो तो ये भी आपकी टीम के अंदर जरूर रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ से आप लोग या तो यहाँ से चार सात का कॉम्बिनेशन बना सकते हो या फिर ऐसे पाँच छः का कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो यहाँ से चार या पाँच प्लेयर ही मैक्सिमम है हमें लेने हैं, तो इन दोनों के प्लेयर के ऊपर भरोसा कर सकते हो। बाकी एस इकमल बिन एस अजमल की बात करें तो ये डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहना चाहिए। फोर्टी वन मैचेस के अंदर करीबन इक्कीस की वजह से चार सौ इकतालीस, चार सौ तैंतालीस यानी कि फोर फोर्टी थ्री रन और यहाँ से चौबीस विकेट भी निकाली हुई उन्होंने करीबन सत्तावन ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। तो ये डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहना चाहिए। यहाँ से मोहम्मद अनिरुद्दीन जकी बी एम अरीफिन, काफ़ी लंबे नाम है तो यहाँ से मैंने शॉर्ट भी किए हुए तो आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत लंबे नाम है और एक लाइन के अंदर इनको एडजस्ट करना बहुत ही मुश्किल था। तो यहाँ से मैंने इनको जो शॉर्ट नाम भी कर दिए, जिन्होंने 22 मैचेस खेले, करीबन 17 की वजह से 270 रन किए हुए और साथ में ऐसे 27 विकेट भी निकाले। तो एज अ प्लेयर ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। इनके साथ यहाँ से जुलामरी मोहद्दीन, जो कि 33 मैच के अंदर करीबन 15 की वजह से 147 रन किए, यहाँ से 17 विकेट भी निकाले हुए। तो बात करें यहाँ से एस इकमल बिन अजमत और एम अनिनुद्दीन जकी बी एम अरीफिन, तो ये दोनों प्लेयर्स काफ़ी इंपॉर्टेंस रहेंगे हमारे लिए। और इस टीम से अगर किसी को कैप्टन या वाइस कैप्टन करना है तो ये दोनों ही प्लेयर के ऊपर हम लोग नज़र रख सकते हैं। दोनों ही प्लेयर में से किसी को भी आप लोग यहाँ से कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। ज़्यादा सजेशन मेरा ऐसे अनिरुद्दीन जकी बी एम अरीफिन के ऊपर रहेगा। जुलेमरी मोहद्दीन को डिफरेंस में ट्राई कर सकते हो। बाकी एम जहीन बिन मोहद्दिर की बात करो तो पाँच मैच खेले जहाँ पर करीबन बाईस की वजह से एट्टी फाइव रन किए, साथ में ऐसे ग्यारह विकेट भी निकाले हुए। ये डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए। हो सकता है इनको बैटिंग से ऊपर भी भेजा जा सकता है, इवन ओवर्स पूरी करवा सकता है। आप देख सकते हो पाँच मैच के अंदर करीबन बीस की एवरेज बीस ओवर्स की गेंदबाजी की हुई है, यानी कि चार ओवर्स हर एक मैच के अंदर पूरी करवाएगा। तो ऐसे एम जहीन बिन महादिर आपकी टीम के अंदर जरूर रहना चाहिए। ये डेफिनेटली आपको अच्छा एडवांटेज दे सकता है। इवन यहाँ से ये बंदा भी आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप का काम संभाल सकता है। एम नसरुल्ला बिन इजरी को ओके ओके इनको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है आपको। शफीउल हकीम बिन मेहत को आप लोग ऐसे डिफरेंस में, यानी कि चार मेंबर छः मेंबर ग्यारह मेंबर जैसे लीग खेलते हो तो इनको डिफरेंस में ट्राई करोगे। मोहम्मद अफीफ हरी तो थोड़े से ओके ओके रहेंगे, तो इनको भी आपको रिस्क के तौर पे ऐसे चार छः ग्यारह मेंबर वाली टीम में शामिल करना है। बाकी ये दोनों प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हो, दोनों ही प्लेयर्स को अपने टीम के अंदर शामिल कर सकते हो। ऐसे हजिक हाइकल बिन इद्रिस की बात करो तो दो मैच के लिए जहाँ से दो विकेट निकाले उन्होंने चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, ज़्यादा गेंदबाजी करते नहीं, दो से दो से तीन ओवर्स की गेंदबाजी मैक्सिमम करवा सकते हैं। बाकी मोहम्मद आमिर अशीरफ खैरुल्ला नूर की बात करो तो इकतीस मैच के अंदर पच्चीस विकेट निकाले हो, तो इनको भी आप लोग ऐसे एज अ प्लेयर ट्राई कर सकते हो। बेंच में से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स आपको telegram channel पे अवॉइड किए जाएंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम वगैरह वहीं पर मिलने वाली है। बात करें ऐसे टीम पी यू पी की, तो एक मैच खेली जहाँ से हार के आ रही है। ओपनिंग में यहाँ से मोहम्मद जरीफ मिबदल जाल नूर जहीर ने ओपनिंग किया यहाँ से इशाक कुमार मनियम के साथ। और इंपॉर्टेंस की बात करें तो देखो ये बंदा इंपॉर्टेंस यहाँ से एन जहीर मिद फजल की बात करूँ तो लास्ट मैच के अंदर उन्होंने ओवर्स नहीं करवाई, लेकिन आपको बता दूँ ये कभी भी यहाँ से ओवर्स करवा सकते हैं। अट्ठारह मैच के अंदर ऐसे फोर्टी थ्री के करीबन ओवर्स करते हुए यहाँ से सोलह विकेट भी निकाले हुए हैं, यहाँ से ओपनिंग में भी आए थे। तो एज अ प्लेयर ऐसे इनको डिफरेंस में जरूर शामिल करिएगा। बाकी इशाक कुमार ने लास्ट मैच के अंदर जिस तरह से परफॉर्मेंस किया इनको लेके जाना बनता है। इक्कीस रन किए थे, साथ में एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी, हालांकि ओवर्स पूरी नहीं, नहीं हुई यहाँ पर, नहीं तो ये ज़्यादा ओवर्स भी करवा सकते थे। इशाक कुमार मनियम एक अच्छी पिक बनेंगे, डेफिनेटली आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो।
हाँ बाकी बात करें ऐसे Vishwarupam Kumar as a player important और इस टीम की बात करूँ तो कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस बनेगा। इससे पहले भी हमने कई बार इनको मलेशिया की जो टूर्नामेंट खेली जाती है वहाँ पर कई बार उनको अच्छा परफॉर्मेंस देते हुए देखा है। इवन बैटिंग भी काफ़ी अच्छे करवा लेते हैं, लेकिन हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है तो अगर खेल जाते हैं तो ऐसे पचास साठ रन मार के आपको दे सकते हैं ऐसे विश्वरूपन कुमार, लेकिन बॉलिंग हर एक मैच के अंदर अच्छी करवा सकते हैं। ऐसे एम हाइकल वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ऐसे लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाली और एक बार फिर से हम लोग इनको लेके जाएंगे। बाकी क्रिस योगेश सरंगम पन्नी की बात करें तो इनको आपको रिस्क के तौर पर ट्राई करना है, स्मॉल लीग के लिए प्रीफरेबल नहीं है। बाकी एडमोंड जीवराज सवारी की बात करूँ तो यहाँ से बारह मैच के अंदर आठ विकेट निकाले हुए प्लेयर, यहाँ से एक सौ बीस रन किए उन्होंने पंद्रह के एवरेज से, तो करीबन अट्ठाईस ओवर्स की गेंदबाजी करवा चुके हो बारह मैच के अंदर, तो इनको आप लोग जरूर ट्राई कर सकते हो। दो ओवर्स की गेंदबाजी लास्ट मैच मैच के अंदर की थी जहाँ पर एक विकेट भी निकाली, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। जय गोपाल थोड़े से रिस्की रहेंगे तो रिस्की खेलते हो तभी ट्राई करेगा। बाकी ऐसे <clears throat> खैरी मुजाहिद अरवान को आप लोग डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। सोलह मैच के अंदर यहाँ से सोलह विकेट निकाले हुए प्लेयर, यहाँ से बहत्तर रन भी किए, बैटिंग ठीक ठाक करवा लेते हैं। बाकी करीबन फोर्टी सेवन ओवर्स की गेंदबाजी उन्होंने सोलह मैच के अंदर की है, तो हर एक मैच के अंदर ऐसे तीन से चार ओवर्स पूरी करवा सकते हैं, तो ये डेफिनेटली हमारी टीम के अंदर रहने चाहिए। बाकी मोहम्मद एमिर नौफल मजलन ओके ओके रहेंगे, इनको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है आपको। बाकी नवेनेश्वरन अनंथनम की बात करें तो लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाली थी, ओवरऑल छः मैच के अंदर चार विकेट है, चौदह ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, तो इनको भी आप लोग अपने मीन्स के अपनी टीम के अंदर शामिल कर सकते हो, क्योंकि I think मुझे लगता है तब तक यहाँ से चार ओवर्स पूरी करवा सकते हैं, इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। स्टार्टिंग में यहाँ से एम एच अहमद और ऐसे एन अनंथनन दोनों ने ओपनिंग किया और डेथ ओवर्स की गेंदबाजी आई नहीं थी, मैंने ऐसे डेथ ओवर्स मेंशन किए नहीं है, तो देख लेते हैं आज कौन सा डाल सकता है। अगर डाल सकता है कि बात करें तो ऐसे अनंथन एक डेथ ओवर स्पेशलिस्ट गेंदबाज है, ये डाल सकते हैं। यहाँ से खैरी मुजाहिद अरवान डाल सकते हैं, ये दोनों में से कोई भी एक आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सक, आ सकता है। और बात करें यहाँ से बेंच की, तो बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स आपको telegram channel पे प्रोवाइड किए जाएंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। यहाँ पर हदीप हिलमन हफीज़ हफीरा जल की बात करें तो ये एक अच्छे अच्छे प्लेयर हैं और अगर खेले तो आप लोग लेके जा सकते हो। यहाँ से मोहम्मद हाइकल ने एक ही मैच खेली हुई जहाँ पर दो विकेट निकाले, एक बार फिर से अगर खेलेंगे तो डेफिनेटली हम लोग हमारी टीम के अंदर उनको लेके जाएंगे। तो अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो विकेट कीपर में से मैं यहाँ से ए उजैर बिन फिक्री के साथ जाऊंगा। आप लोग चाहे तो ऐसे एमिर को ट्राई कर सकते हो, लेकिन मुझे थोड़े से रिस्की लगे तो मैं यहाँ से फिक्री के साथ जाऊंगा क्योंकि ये टॉप में खेलेंगे। बैटिंग सेक्शन में से यहाँ से आई कुमार मनिया, यहाँ से एस हकीमी बिन, बहुत लंबा नाम है, और ऐसे एम मिफज जाल नूर को मैंने लिया हुआ है। बाकी ऑप्शन जैसे योगेश सारा को ले सकते हो, बहुत सारा सिलेक्शन है ऐसे ए हकीम बिन का बहुत ज़्यादा सिलेक्शन है। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे वी कुमार, एस बिन शमसुल, यहाँ से एम हैकल अहमद और यहाँ से एम जकी बिन मोहम्मद, जो भी नाम है लंबा वाला नाम है, इनको लिया हुआ है। और बॉलिंग सेक्शन में से ऐसे जेड मोहद्दीन के साथ यहाँ से एम जहीन बिन एम रहेंगे, यहाँ से एम अमीर अशीर अशीरफ, बहुत लंबा नाम है यार, कंफ्यूजन बोलने में भी हो रही है, तो इसको ले सकते हो। बाकी ऐसे लुकमान हकीम को आप लोग ट्राई कर सकते हो, काफ़ी ज़बरदस्त बॉलर है ऐसे, अगर वो करवाई तो ऐसे अगली मैच के अंदर एक दो विकेट चटका सकता है। तो अभी के लिए टीम की बात करूँ तो टीम मेरी कुछ इस तरह से रहेगी। कैप्टन हमारे रहेंगे ऐसे एम जहीन बिन रहेंगे कैप्टन हमारे, और वाइस कैप्टन की बात करूँ तो वाइस कैप्टन ऐसे वी कुमार वाइस कैप्टन रहने वाले हैं। आप अगर सेफ जा रहे हो तो वी कुमार को कैप्टन कर सकते हो। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो ऐसे ये दोनों प्लेयर में से आप किसी को ट्राई कर सकते हो। यहाँ से दोनों ऑलराउंडर सेक्शन में से जो जोहार के जो प्लेयर हैं इनमें से किसी को भी आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हैं। बाकी अभी के लिए मेरी टीम इस तरह से रहेगी। याद रहे डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइन के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नई सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी बनाते रहो, अच्छी मीनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।